Hey Whatsapp investors this is Samir and I am back with another video First of all thank you so much guys आप लोग ने मेरा previous वीडियो को इतना support किया उसके लिए बहुत बहुत शिक्रिया So guys आज जो stock के बारे में लोग बात करने वाले हैं वो one of the best stock है अपने sector का यह एक non banking financial company का एक one of the best mid-cap stock है हाँ guys यह अपने sector का leader तो नहीं है But मैं बोल सकता हूँ guys यह stock में इतना potential in coming years में यह अपने sector का leader बन सकता है So guys सबसे पहले मैं आपको बता दूँ यह company करती क्या है Main business guys इस company का यह है कि यह gold loan देती है अपने customers को जी हाँ guys यह अपने customers को gold loan देती है और यही इस company का main business है So guys आप इस video को पूरे end तक देखना में इस stock का valuation किया है आप इस video को पूरे end तक देखना और अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इस video को like करना इस channel को subscribe जरूर करना और इस video को share करना So चलिए बढ़ते हैं वह stock के तरफ So guys वह stock का नाम है मननापूरम Finance Limited बहुत ही कम लोगों ने stock का नाम सुना होगा बहुत लोगों ने बजाच Finance Limited का नाम जरूर सुना है यह बजाच Finance का competition हम लोग इसको बोल सकते हैं और यह financial sector का one of the best mid cap stock है अगर मैं आप से इसकी price की बात करूं गाइस तो यह इसकी last closing price जो फ्र लोगडाउन खुला है गाइस तब से इन सारे stock जो अपनी जो मैंने आपको बताया है previous video में और यह stock के बारे में भी गाइस बहुत ही अच्छा movement देखने को मिला है जब से lockdown खुला है अगर मैं एक year की बात करूं गाइस तो one year में यह अपना high बना रहा था 194 rupees का और इसने 51.60 रूपीज में आ गया बट फिर भी गाइस इसने अपनी इंवेस्टर को 15% का positive return दिया जहां बागी सारी नेगेटिव रिटन दिया इस stock ने 15.32% का positive return जो कि बहुत ही बड़ी बात है अगर मैं आप से इसकी like five years की बात करूं गाइस तो आप देखोगे five years ने इसने अपन करो गाइस तो 6570 के आसपास का return every year का रहा है जो कि बहुत ही बड़ा बात है और अगर लोगडों नहीं हुआ होता गाइस और यह क्रोना वाइस का पैंडव नहीं होता तो यह 194 जो हाय बना रहा था यह 250 या 220 के आसपास तो यह चलाई गया होता है यह स्टॉक तो गईस अग ट्री से तो बहुत ही जादा रिटन देता है यह इंट्री पॉइंट के अगर मैं बात करूंगा इस तो यह बहुत ही अच्छा एंट्री पॉइंट है मेरे साइट से भी और बहुत सारे आनलिस्ट ने भी इसको जो वैल्यू किया गई सबने सजेशन दिया यह बहुत ही यह 8.64 की और सेक्टर की पीच दिए 22.71 की इसका मतलब यह गाईज इसकी जो प्राइस टो अनिंग रेश्यो ए इसकी बहुत ही सस्ता चल रहा है मतलब यह इस चौक अभी बहुत ही कम वैलिएशन पर यह कम प्राइस पर मिल रहा है अगर मैं पीवी रेश्यो की बात कुरू 2.79 का है और सेक्टर का पीब यह 1.70 तो हां गाइस यह सेक्टर का पीवी से लेक्ट प्राइस्ट विक वैल्यू थोड़ा ज्यादा है वह इसलिए गाइस लाइक इन रिसेंड येर में इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा अप्टेंड का मूव देखने को मिला था इसी के यह बढ़ा है 2017 1819 हर साल में इसने अपना रिवेनियू प्रॉफिट को बहुत तीजी से बढ़ा है अगर आप 2017 का प्रॉफिट देखोगे और 2020 का प्रॉफिट देखो गाइस तो इसने तीन साल में अपना प्रॉफिट को दो गोना किया मतलब डबल कर दिया जो कि बहुत ही अच्छी बात है यह stock के बारे में अगर आप मैं shareholding patterns की बात करूं गाइस तो shareholding patterns आप देखोगे promoter के पास 35% की holding है जो कि बहुत ही अच्छी holding है जिसमें से 0.76% का pledge है 1% का भी 1% से भी कम का pledge है जो कि उतना matter नहीं करता और अगर mutual funds holding की बात करूं गाइस 7.06% है domestic institutional holding के पास 8.50% है foreign institutional holding के पास 39.41% है और other parties के पास 17.02% है जो कि एक बहुत ही अच्छी shareholding pattern stock को बनाता है और अगर आप मैं बात करूंगा इसकी like comparison की बजाज finance limited से और मुथूट finance से अगर मैं compare करूं ग्यास तो इसकी P.E. देखो और बजाज finance की और मुथूट finance की P.E. देखो इसकी P.E. चल रहा है मन्नापुरम Finance Limited की P.E. चल रहा है 8.64 की और बजाज finance की पी चली 30.06 की मुदूट फानास के चली 15.07 की आप खुद देखो गाइस कितना सस्ता इसका प्राइस टो अनिंग रेशियो इसके अगर पी वी चली 2.79 की बजाज फानास की चली 4.69 तो इसकी पी वी बहुत सस्ती चल रही है अपने कॉम्पेटिशन के मुकाबले में अगर मैं आपसे बात करूं गाइस अगर जिस तरीका रिटन इसने अपने प्रिवियस एर में अपने इंवेस्टर को दिया है और अगर इ अगर आप में बात करूं गाइस एक और कंपार रिजन की मन्नापूरम फानास के एक साल की कंपेर करूं गाइस तो आप देखोगे जून 26 2019 से लेके जून 19 2020 एक साल की में बैबात कर रहा हूं बजाज फाइनस ने नेगेटिव रिटन दिया 25% का और उसी जगह में मन्नाप साटो की घुड़ साईन एंगाईश इसलिए में आपको बोल रहा हूं गईश्क घड़ाज स्मया यह अपनाप नहीं डिस्ट में रखो अपने वैल्यशन कर भाइस इन दोनों स्टॉक का यह दोनों स्टॉक बहुत ही अच्छा है अगर मैं आपको बोलूंगा इस इन फीच नहीं करना है तो गैस मैं आपको बोलूँगा आप इसमें SIP कर वालो सबसे बेस्ट होगा एवरी वीक यार टू वीक में एक वीक में दो तीन स्टॉक करके उठाओ अगर आप ट्वेंटी स्टॉक उठा लेते हो तीन इजार का इंवेस्मेंट पढ़ेगा गाइस वन फिफ्टी वन इंटू ट्वेंडी करोगे तो तीन इजार दो बीस रुपे आएंगे तीन त्री थाउजन प्वेंटी रुपी आएगी अब बीस स्टॉक उठाओ लेकर इस उठाओ लेकर यह प्माइबा।